Hello guys and welcome back to my channel sirf IAS. तो यहाँ पे हम बुक्स फॉर upsc optional को कंटिन्यू कर रहे थे और आज आपके लिए physics की booklist प्रेजेंट करने जा रहे हैं। तो आइए शुरू करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को भी प्रेस करिए ताकि आपको रेगुलर अपडेट्स मिलती रहें। अब यहाँ पे देखिए पेपर वन और पेपर टू के अकॉर्डिंग booklist है। बाकी आपकी अप्रोच आपके सिलेबस के हिसाब से होनी चाहिए, कोई भी बुक को एंड टू एंड नहीं पढ़ा जाएगा। पेपर वन की booklist डिस्कस करते हैं। पहली किताब है इलेक्ट्रिसिटी एंड मैग्नेटिज्म, ये डी सी तयाल की, बी एस अग्रवाल या ग्रिफिथ आप ले सकते हैं। देखिए इसके अंदर ना काफ़ी कुछ टॉपर्स की रिकमेंडेशंस, काफ़ी कुछ जितनी भी मैक्सिमम बुक्स हो सकती हैं optional के लिए सारी बुक्स को डिस्कस किया गया है। आपको अपने हिसाब से इसमें से निकालनी है। तो ये booklist की वीडियो उनके लिए है जिनको थोड़ी प्रॉब्लम होती है कौन सी किताब लें, कौन सी अच्छी है, क्या कर सकते हैं। तो बेस्ट टू बेस्ट जो किताबें अवेलेबल हैं मार्केट के अंदर optional के हिसाब से सब कुछ इसके अंदर दिया हुआ है, ठीक है। मेरा ये कोई optional नहीं है तो मैं इसमें अपना कोई कमेंट नहीं कर पाऊंगी, सिर्फ आपको booklist दे पाऊंगी। चलिए दूसरी है इंट्रोडक्शन ऑफ इलेक्ट्रोडायनेमिक्स, ये डेविड ग्रिफिथ्स की है, आप रेफर कर सकते हैं। फिर ई एम थ्योरी, ये चोपड़ा एंड अग्रवाल या सत्या प्रकाश की ले सकते हैं आप, जैसा भी आपको सही लगे। फिर physics वॉल्यूम वन और टू, ये डेविड हैरिडे एंड रेसनिक की है, आप इन दोनों को आप ले लीजिए, दोनों वॉल्यूम्स को। फिर classical mechanism by Gupta, Kumar and Sharma भी आप ले सकते हैं। एक क्लासिकल मैकेनिज्म के लिए एक टेकवेल एंड पुराने की भी आती है और एक classical mechanism by H Goldstein भी आती है। तो देख लीजिए अपने हिसाब से कि आपको कौन सी प्रेफर कर सकते हैं आप। ये कुछ किताबें हैं जिस जिन्हें आप इसके लिए यूज़ कर सकते हैं। फिर ऑप्टिक्स के लिए एक बृजलाल एंड सुब्रमण्यम आती है, एक बी एस अग्रवाल जी की भी आती है, एक अजय घटक घातक भी आती है। तो आप देख लें कि आपको कौन सी ऑप्टिक्स के लिए करनी है। और जिनमें से भी मतलब ये किताबें हैं जिनमें आपको सिलेबस मिल जाएगा। अब इनमें से थोड़ा थोड़ा जहाँ से भी कवर हो सकता है आप कवर कर लीजिए। फिर properties of matter B Agarwal की आप प्रीफर कर सकते हैं किताब। सॉलिड स्टेट physics आप केटल की कर सकते हैं रिफर। फिर अ डिक्शनरी ऑफ physics आप तो ले ही लीजिए, तो गोल्डस्टीन की है, ये तो आपके लिए बहुत हेल्पफुल रहेगी। नेक्स्ट आती है टेक्स्ट बुक ऑफ साउंड, ये खन्ना एंड बेदी की है। उसके बाद एडवांस लेवल physics आप नेलकॉन और पार्कर की ले सकते हैं। और स्पेशल रिलेटिविटी आप आर रेसनिक या गुप्ता एंड गोयल जैसा भी आपको लगे उस हिसाब से आप उनकी प्रेफर कर सकते हैं।
अब बात आके रुकती है पेपर टू की तरफ। पेपर वन के लिए तो हमने देख लिया, इतना भी मटेरियल आप जहाँ जहाँ से लेना चाहें वहाँ से उठा लें सिलेबस के अकॉर्डिंग। पेपर टू में आप इलेक्ट्रॉनिक्स के लिए मिलमैन एंड हैल्कियस ले सकते हैं, एस रामनाम ले लीजिए, या आप राइडर या आप बोलस्टेड है ना, मैलवीना, जैसा भी है, कई सारी किताबें अवेलेबल है मार्केट के अंदर। ये कुछ राइटर्स हैं जिनकी किताब आप ले सकते हो और आप इस पर थोड़ा सा रिसर्च करो कि आपका जो सिलेबस है उसके अकॉर्डिंग आपको कहाँ से कैसा मटेरियल मिल जाएगा। तो ये कुछ किताबें आपके सामने आएंगी, उनमें से जो बेस्ट टू बेस्ट आपको लगती है आप उसमें से निकाल सकते हैं। अब upsc optional देना है तो कुछ तो मेहनत करनी बनती है बाबा। फिर इलेक्ट्रॉनिक्स के लिए आप एलन मोटरशेड रेफर कर सकते हो। फंडामेंटल्स ऑफ मैग्नेटिज्म इलेक्ट्रिसिटी के लिए आप बी एन वासुदेवा को रेफर कर सकते हो। मैकेनिक्स के लिए डी एस माथुर हो गए या बी एस अग्रवाल, जैसा भी देख लीजिए आप, और दोनों ही किताब आपके सामने है। फिर mechanics by Kepler and Colin है या डी एस माथुर है, तो ये आप देख सकते हैं, इनमें आपके पास ऑप्शंस कुछ राइटर्स के अवेलेबल हैं। फिर concept of modern physics Arthur Beeser की किताब अच्छी है, और modern physics Beeser concepts of modern physics तो मैंने आपको बता दिया इसके मॉडर्न physics के लिए, तो ये एक, एक तो एक किताब ये हो गई, और एस एल गुप्ता की भी आती है, बी एस अग्रवाल की भी आती है, जे बी राजन की भी आती है। तो अकॉर्डिंगली काफ़ी ऑप्शंस हैं आपके पास में, आप इसका रिसर्च थोड़ा सा करो कि आपको बेस्ट टू बेस्ट कहाँ से मटेरियल मिलेगा इसके अंदर। अब न्यूक्लियर physics में आप डी सी तयाल देख सकते हैं, डी सी तयाल एक बढ़िया रेफरेंस रहेगा आपके लिए। अब एटॉमिक एंड मॉलिक्यूलर स्पेक्ट्रा के लिए राजकुमार जी की किताब आप रेफर करिए। एटॉमिक physics के लिए जे बी राजन बढ़िया रहेगी आपके लिए। क्वांटम physics के लिए आप रेसनिक एंड एसबर्ग को यूज़ कर सकते हैं, और स्टैटिस्टिकल physics के लिए आप बी बी लॉर्ड को देख सकते हैं। फिर आएगा थर्मल physics के लिए। थर्मल physics के लिए पी के चक्रवर्ती हैं, सत्य प्रकाश सिंघल एंड अग्रवाल, तो वो देखिए आपकी हिसाब का कहाँ से निकलता है। अभी मैं आखिरी में बताऊंगी क्या चीज़ें आप कर सकते हो। फिर थर्मल physics सिंग, सिंघल की भी है, अग्रवाल एंड प्रकाश की भी है, बी एस अग्रवाल की भी है, शाह एंड श्रीवास्तव जी की भी है। तो काफ़ी सारी वैरायटी अवेलेबल है थर्मल physics के अंदर आपके पास में। उसके बाद यूनिवर्सिटी physics, ये जेमनास्की की सही रहेगी। उसके बाद वेव के लिए बताऊं तो डी एस माथुर या आप केपलर कॉलेनो की किताब भी ले सकते हैं।
फिर देखिए न्यूक्लियर physics के लिए एस बी पटेल रेफर कर सकते हैं आप। और ऑप्टिक्स के लिए मैंने पीछे भी बताया था, अजय घातक जी हो गए, बी एस अग्रवाल जी हो गए, जैसा भी आप चाहें उस हिसाब से किताब ले लें। क्वांटम मैकेनिक्स के लिए ए, यही जो घातक जी हैं इनकी सही रहेगी किताब अजय जी की। और क्वांटम मैकेनिक्स के लिए आप घातक एंड लोकांथन की भी किताब ले सकते हैं। वेव्स एंड ऑसिलेशंस के लिए आप ब्रिजलाल एंड सुब्रमण्यम या बी एस अग्रवाल जैसा भी रहे आप प्रेफर कर सकते हैं। तो लगभग अब इतनी किताबों को देख के डरने की ज़रूरत नहीं है कि मैम की तो मैंने booklist देखने का सोचा, इन्होंने तो दुनिया की सारी <laughs> किताबें इसके अंदर डाल दी। ऐसा नहीं है। पहली चीज़ तो कई सारे राइटर्स आपके सामने हैं। अब मुझे भी इस बात का पूरा श्योरिटी थोड़ी ना है कि कहाँ से आपको क्या मिल जाएगा, ना मेरा physics optional है। तो मुझे जहाँ से बेस्ट टू बेस्ट राइटर्स मिले मैंने उन राइटर्स को यहाँ निकाला। अब आपके लिए बात ये आती है कि ऑप्शंस आपके साथ बहुत सारे मिल गए हैं, अब इन ऑप्शंस में से आप चूज़ करिए, क्योंकि अब आप upsc निकालने के लिए राह में चल रहे हैं, ना कि कोई छोटा मोटा एग्जाम। तो आपको इतनी रिसर्च करनी पड़ेगी कि आप देखें और समझें कि आपके लिए कौन सी किताब बेस्ट टू बेस्ट है। आई होप आप मेरे कहने का मतलब समझ गए होंगे और आपको ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा लाभकारी साबित हुई होगी। तो if you like the video, do like the video, share with your friends, subscribe your channel Sirf IAS, and if you want to join my membership, just press the join button and enjoy the various perks. Also, you can watch these videos on Facebook, just like the page Sirf IAS and watch these videos there. And you can follow me on Twitter, Instagram, Telegram. All the links are in description box. Thank you so much for discussion. Have a wonderful day ahead. Take care.